Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
डिजिटल गवर्नमेंट एक बहुत ही इन थिंग है जहाँ पर वो डिजिटल गवर्नेंस लाने में मदद करती है और होल ऑफ द गवर्नमेंट जो अप्रोच है वो है हर स्तर पे गवर्नमेंट के। आप सभी का स्वागत है इस लेक्चर में। यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं नेशनल E-Governance कॉन्फ्रेंस में जो वर्किंग पेपर प्रेजेंट किए गए और क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के जो हेड हैं उनके द्वारा एक, अ, बैकग्राउंड पेपर प्रेजेंट किया गया था उसको। तो यहाँ पर डिजिटल गवर्नेंस की बात करें तो ये रेफ-, रेफर करती है carrying out governance process in a digital way. जो भी पहले कार्य करने का तरीका था शासन का, प्रशासन का, मंत्रालयों का, उसी चीज़ को अब हम E-Governance के माध्यम से सुचारू रूप से संपन्न करा रहे हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं इसको इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस भी बोला जाता है, ट्रांसफॉर्मेशनल गवर्नेंस भी और कनेक्टेड गवर्नेंस भी बोला जाता है। It entails application of information and communication technology by the government agencies, चाहे वो मंत्रालय हो या आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल के अधिकारी हो या फिर कोई भी ब्यूरोज हो जिनका, जिनको कुछ कार्यभार दिया जाता है ग्राउंड पे करने के लिए। और इससे कैसा एडमिनिस्ट्रेशन, कैसा गवर्नेंस निकल के आता है, वो होता है simple, moral, accountable, responsive and transparent. Smart governance reality बनती है। E-Governance में देखा जाए तो मेनली चार पिलर्स हैं प्रोसेसेस के, पीपल जिनके लिए कार्य किया जा रहा है, क्या टेक्नोलॉजी यूज करी जा रही है और साथ में क्या रिसोर्सेज यूज करे जा रहे हैं। सो डिजिटल गवर्नेंस या E-Governance चार महत्वपूर्ण पिलर्स पर है। प्रोसेसेस सिंपल होने चाहिए, सिटीजन सेंट्रिक होने चाहिए, केंद्र में सिटीजन्स को रखना चाहिए, ना कि टेक्नोलॉजी से ऑब्सेस्ड हो। उस टेक्नोलॉजी का कोई फायदा नहीं है जो कि लोकल लोग जिसका उदा-, उपयोग ना कर सकें। जैसे डिजी लॉकर है, बहुत ही आसान एक तरीका है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को रखने का। तो एक ऐसा एक, एक ऐसा इनिशिएटिव है जिससे कोई भी आम व्यक्ति भी जुड़ सकता है। इसी के तहत pillar 2, people, leadership, commitment, competency, change oriented होना चाहिए। जो भी लोग हैं जिनके तो लिए किया जा रहा है वो भी पीपल, और साथ में जो लोग मंत्रालयों में बैठे हैं या फिर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में बैठे हैं या फिर स्ट्रीट लेवल ब्यूरोक्रेसी में काम कर रहे हैं, उनमें कमिटमेंट होना चाहिए, उनमें कॉम्पिटेंसी होनी चाहिए, क्षमता होनी चाहिए उनमें। और टेक्नोलॉजी का यूज करना है। पिलर 3 है आर्किटेक्चर होना चाहिए, हमारे पास कंप्यूटर्स होने चाहिए, इंटरनेट की सुविधा होनी चाहिए, स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, इसके साथ साथ रिलायबल होने चाहिए हमारे, हमारे जितने भी E-Governance प्रोग्राम हैं। अगर वो कुछ दिन चल के फिर फेल हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, तो उनका कोई फायदा नहीं है।
इसी के साथ साथ सिक्योरिटी भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। अभी आप देख रहे हैं बहुत बड़े बड़े राष्ट्र जैसे चाइना भी हमारे देश पे, हमारी पावर ग्रिड पे अटैक करता रहता है। ऐसे समय में हमारा डेटा लीक ना हो जाए, वल्नरेबिलिटी बहुत बढ़ जाएगी। साथ में रिसोर्सेज होलिस्टिक, हर जगह पर हमें रिसोर्सेज मिलने चाहिए, एफिशिएंसी होनी चाहिए, सर्विस ओरिएंटेड होने चाहिए रिसोर्सेज, चाहे वो मंत्रालय हो या फिर आपके पंचायत के लेवल पे। अब अगर हम बात करें digital governance in India, empowering citizen, improving efficiency, तो डिजिटल गवर्नेंस ने बहुत बड़ा इनक्रेडिबल ट्रांसफॉर्मेशन किया है हम सभी के लोगों के जीवन में। आप जब डिजिटल एरा गवर्नेंस नहीं था, उससे पहले अगर भारत में जाएं तो एक एक कार्य के लिए लाइन में खड़ा होना और साथ में ऐसे अनुभव होना जहां पर कि प्रोसेसेस बहुत स्लो थे, तो डिजिटल गवर्नेंस ने बहुत प्रोसेसेस को ईजी कर दिया है। यहाँ तक कि बहुत सारे बेनिफिशरीज के बैंक अकाउंटों में पैसा आना हो या फाइनेंशियल इंक्लूजन हो, वो भी डिजिटल टेक्नोलॉजीज के थ्रू ही संभव हो पाया है। इम्प्लीमेंटेशन की हम बात करें तो इम्प्लीमेंटेशन की वजह से ह्यूज सेविंग हुई है। जो मल्टी हायरार्किकल एडमिनिस्ट्रेशन था, जो कि मल्टी लेवल पे काम करता था, अगर मैं बात करूं आपके कमिश्नर से लेके और लेखपाल तक ही, उसमें भी बहुत सारा जो काम अननेसेसरी बर्डन रहते थे सीनियर अधिकारी, वो हट गया है। और साथ में हम देखने को मिलता है कॉस्ट भी शेयरिंग हो जाती है यहाँ पर, और इनेबलिंग इंटरऑपरेबिलिटी होना भी बहुत ज़रूरी है। मतलब जो चीज़ आप एक स्कीम के लिए लगा रहे हैं वो दूसरी स्कीम के लिए भी लागू हो सके। अगर कोई कृषि में इंटरवेंशन हो रहा है टेक्नोलॉजी का E-Governance के थ्रू, तो वो कहीं और भी रेप्लिकेबिलिटी हो सके। और सेट स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, seamless view of government to citizen होना चाहिए, कहीं पर भी रुकना नहीं चाहिए कोई भी चीज़, फ्लो बेहतर रहना चाहिए। यहाँ पर हम बात करें कुछ पर्टिकुलर इनिशिएटिव की, जो जैसे कोविन प्लेटफॉर्म है, which was made available to the even to the world, and world has also taken a notice of it and tried to replicate it. अभी पैंडेमिक में हमें ये लेसन्स देखने को मिले। और डिजिटल गवर्नेंस में बहुत सारी जो आपके फ्लैगशिप इनिशिएटिव्स भी लॉन्च हुए हैं। फ्लैगशिप का मतलब है महत्वपूर्ण इनिशिएटिव, जैसे प्रधानमंत्री जनधन यो-, योजना या फिर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर या फिर प्रधानमंत्री बीमा की जो योजनाएं हैं, इसके अ-, अलावा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, यहाँ पर सभी या स्मार्ट सिटीज जो हमारे 100 शहरों में परिवर्तन लाने का प्रयास कर रहे हैं, वहाँ सभी जगह E-Governance का बेहतरीन उपयोग किया गया और लेवरेज किया गया।
ग्लोबल रिकॉग्निशन भी आधार प्रोग्राम को मिला है और आधार प्रोग्राम भी E-Governance का सफलतम उदाहरण है। ये दुनिया का सबसे बड़ा आइडेंटिटी बेस्ड प्रोग्राम है और साथ में इसके थ्रू मिलने से डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर्स हों चाहे या आपके प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्य योजनाएं जैसी योजनाएं भी संभव हो सकी हैं बेनिफिशरीज को पहचानने में। और संभवतः these are the biggest of the program any social sector initiative anywhere ever happened in the humankind history. हम आपके लिए एक खुशखबरी की बात है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का बैच 28 ऑफ अक्टूबर से लॉन्च होना है, परंतु वहाँ पर अभी आप जब दशहरे की छुट्टियाँ मना रहे हैं तो इसका सदुपयोग कर सकते हैं ऑफर का। यहाँ पर दशहरे की सेल्स में आपको पूरा का पूरा प्रोग्राम मिल रहा है बहुत ही कम दाम पे। That is, अगर आप एस SCLIVE कोड का यूज़ करेंगे तो केवल 18 महीने में 13,999 में ये प्रोग्राम मिल जाएगा। आप एक्सेस कर पाएंगे जो पढ़ाई होगी 18 महीने तक। ऐसे ही different variation according to the time limit variations हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के जो बैचेस हैं, जो पढ़ाई होती है वो 1 टू 4 PM होती है on the daily basis, 1 to 4 PM होती है। 3 घंटे हम क्लास में पढ़ते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की आंसर राइटिंग करते हैं, डिस्कशन करते हैं, EPW के आर्टिकल्स, IIPA के आर्टिकल्स जो कि आपको बहुत ही एनरिच करते हैं आपकी क्वालिटी ऑफ आंसर्स को, वो भी क्लासरूम में इंक्लूडेड हैं। इसके अलावा आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे, हैंड रिटन नोट्स स्कॉलर्स के द्वारा प्रोवाइडेड, और साथ में पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे आकि ताकि आपको बुक्स खरीदने की ज़रूरत ना पड़े। इसके अलावा यहाँ पर आपको 12 टेस्ट मिलेंगे जिसमें 8 सेक्शनल टेस्ट होंगे और 4 फुल लेंथ टेस्ट होंगे। इतना सारा होने के अलावा आप हमेशा जुड़े रह सकते हैं और कोई भी क्वेरी हो तो उसके लिए हम डिस्कशंस होते हैं और साथ में डाउट क्लियरिंग क्लासेस भी होती हैं। अब ये सब जो है आपको बहुत ही उचित दाम पे मिल रहा है, तो देर ना करिएगा। आप सभी का स्वागत है। तारीख याद रख लें, ये केवल 25 ऑफ अक्टूबर तक है। अब adoption of technology and clear vision for digital governance across whole of the government has helped. अब ये होल ऑफ द गवर्नमेंट का क्या मतलब है? पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में whole of the government approach है, जो कहती है कि आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इनिशिएटिव लेना है, टैकल करना है, तो आप centre government, state government, local government तक हर जगह उसका उपयोग करिए, इंटरवेंशन करने की कोशिश करिए। सो, या इसकी वजह से गवर्नेंस बहुत ही सरल हुई है और मासेस के पास पहुंची है अक्रॉस द बोर्ड. मतलब चाहे किसी भी धर्म के हो, किसी भी क्षेत्र से हो, किसी भी जेंडर के हो, वहां तक सुविधाओं को, योजनाओं को पहुंचाने में मदद मिली है। डिजिटल गवर्नेंस के आने से आना भारत में कोई ओवरनाइट नहीं था। सबसे पहले राजीव गांधी जी के समय से ही कंप्यूटराइजेशन की बयार चली 1980s में, फिर वो धीरे धीरे डिपार्टमेंट में, मिनिस्ट्रीज में, सरकारी ऑफिसेज में उनका आना शुरू हुआ और फिर मेन स्ट्रीमिंग हो गई उसकी बिल्कुल पीपल टू गवर्नमेंट और business to government, government to government, state government and central government, इन सारे ही एरियाज में। और यहाँ पर हमें देखने को मिलता है various arms of the government, चाहे वो नेशनल, स्टेट, लोकल लेवल हो, पॉलिसी इंटरवेंशन के थ्रू E-Governance का यूज कर रहे हैं। अब अगर हम थोड़ा देखें कि क्या-क्या कुछ महत्वपूर्ण चीजें रही हैं डिजिटल गवर्नेंस से रिलेटेड, तो प्रगति प्लेटफॉर्म है जो कि proactive governance and timely implementation है। जो भी सरकार की योजनाएं चल रही हैं उनको प्रोएक्टिवली, जो कि जो कि एक ट्रेडिशनल ब्यूरोक्रेसी का सेंस होता है स्टेटस को, उससे बियॉन्ड जाना, स्टेटस कोइस्ट या इनर्शिया वाली नॉन चेंजिंग ब्यूरोक्रेसी को चेंज ओरिएंटेड ब्यूरोक्रेसी में प्रोएक्टिवनेस के साथ आगे बढ़ाना, culture of proactive governance, timely implementation of all the schemes. So real time basis से हम क्या कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं की स्टेक होल्डर्स के बीच में सारा डेटा। की स्टेक होल्डर्स का मतलब है जो भी एजेंसीज प्रोग्राम्स को इम्प्लीमेंट कर रही हैं या फिर डायरेक्टोरेट हैं, वो अपनी मदर मिनिस्ट्री के साथ जुड़ सकते हैं और इसको देखा जा सकता है, ऑब्जर्व किया जा सकता है। Monitoring of important programme of union and state governments, common man के ग्रीवियंसेस को यहाँ पर प्रधानमंत्री जी अन्य बड़े अफसरों के साथ बैठ के इसको कर रहे हैं यूज। इसके साथ साथ दर्पण जैसी चीज है जो कि अपने आप में दर्पण is showing the dashboard. यहाँ पर एक डैशबोर्ड आपको देखने को मिल रहा है। दर्पण में बहुत सारा जो डेटा है वो बहुत ही ग्लांस के लिए, एक नज़र के लिए एक बहुत ही अच्छे फॉर्मेट में दिखाया जाता है, जिससे सारी की सारी चीज़ें पता चल जाए। जैसे यहाँ पर आपको मैरिज रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, और दीनदयाल ग्राम ज्योति में विलेजेस की कितनी इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है वो एक डेटा नज़र आ रहा है। ऐसे ही आप पता कर सकते हैं कि ईयर वाइज ईयर या छः महीने में कितना प्रोग्रेस हुआ है। सो की नो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स जो हैं कि कितने लाभार्थी बढ़े हैं, घटे हैं, कितना ट्रांसफर हुआ है पैसा स्कीम्स के लिए या कितना लोगों तक पहुंचा है, इन सबको ऑब्जर्व किया जा सकता है। आगे हम बात करें कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं, जनसेवा केंद्र हैं, इनके द्वारा जो जो भी गवर्नेंस से रिलेटेड स्कीम्स हैं लाभार्थियों को, बिल्कुल बेनिफिशरीज को ग्राउंड पे और पंचायतों तक के लेवल पे मुहैया कराया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कॉमन सर्विस सेंटर्स के थ्रू जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में होने वाली चीज़ें हैं, जैसे आधार का इनरोलमेंट है, इलेक्ट्रिसिटी पे करना है, मोबाइल चार्ज कराना है, कई तरीके की एग्जामिनेशन में अगर फॉर्म भरना है, स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना है, तो ऐसे उपयोग करा जाता है। ई क्रांति है, expansion of internet mobile phones तक पहुंचाए, कंप्यूटर रूरल एरियाज में जाए और बहुत तरीके के जो आपके प्रोग्राम्स हैं, चाहे वो स्टेट लेवल के लैंड रिकॉर्ड से रिलेटेड हो या ई हेल्थ के प्रोग्राम्स हो, उनको करने में ये मदद करता है। सो मिशन मोड बहुत सारे जो प्रोग्राम्स हैं उनको ग्राउंड पे लगाने में मदद करता है। इसके अलावा ई कोर्ट्स है, भारत में पाँच करोड़ से भी ज़्यादा मामले लंबित हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट और लोअर कोर्ट्स लेवल पे। E-Governance आने से जुडिशरी में बड़ा ही फ़ायदा हुआ है, जो टाइम है वो कम हो गया है किसी भी केस से रिलेटेड। कई जगह वर्चुअल कोर्ट की जो व्यवस्था है उससे भी एक दोनों पार्टियों को अपनी अपनी जगह से दूर भागना नहीं पड़ता है और जहां पर वो स्थित हैं वहीं पर से अपनी गवाही या फिर अपने एविडेंस दे सकते हैं। तो ministry department of justice, ministry of law ने ये लॉन्च किया है और ई कोर्ट्स के माध्यम से सहूलियत हमें देखने को मिलती है। ई डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम भी है जो कि लास्ट माइल कनेक्टिविटी को इंश्योर कर रहा है और लोगों के जो छोटे छोटे से income certificate, birth certificate, death certificate, widow pension, ऐसी समस्याओं को डिस्ट्रिक्ट स्तर पे सोल्यूशन देने में मदद कर रहा है। ई पंचायतों की व्यवस्था है, पंचायत अपने आप में third tier of the government है, प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी पे कॉमन प्रॉब्लम्स कॉमन लोगों की उन्हीं के पास सॉल्व हो वर्क करती है। इस ई ई पंचायतों के माध्यम से पंचायतों को जोड़ना डिस्ट्रिक्ट से और डिस्ट्रिक्ट स्टेट से सेंटर से है। और MCA ministry of corporate affairs में एमसीए 21 प्रोग्राम है जो कि जैसे डिजिटल सिग्नेचर लेना, कंपनीज का रजिस्ट्रेशन करना, इसमें बहुत ही मदद करता है और एक सेंस में एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देता है, ईज ऑफ बिजनेस को भी बढ़ावा देता है। ई ऑफिस है, ऑफिसेज में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जब हम पढ़ते हैं तो कोई भी फाइल मूवमेंट की अगर बात करें तो मल्टीपल लेवल से होके जाती है और एक फाइल फिजिकल फॉर्म में एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत टाइम लगता है। लाल फीताशाही, रेड टेपिज्म उससे जन्म होता है। सो ऑफिसेज में बेटर कम्युनिकेशन हो, फाइल मूवमेंट तेज हो जाए, इलेक्ट्रॉनिकली उसको हो सके, इसके लिए ई ऑफिस आपका लॉन्च किया गया था department of administrative reforms of public grievance के द्वारा। सो इफेक्टिव और transparent inter and intra governmental process को एक एक स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में और साथ में वेरियस मिनिस्ट्रीज आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में ये करा जा सकता है।
डिजी लॉकर एक ऐसी सुविधा है जो कि कॉमन मैन यूज कर रहा है और उसको बहुत सारे दस्तावेज ले जाने की ज़रूरत नहीं है, वो अपनी बहुत सारे जो दस्तावेज है वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी स्टोर भी कर सकता है। Hospital online registration framework, तो ये इनिशिएटिव है ऑनलाइन ओपीडी अपॉइंटमेंट लेने का, बहुत सारे जो टेस्ट होते हैं उनमें मेडिकल रिकॉर्ड्स को भी रखने का, मैनेजमेंट करने का। और यहाँ पर हम देखते हैं ये जितनी भी चीज़ें हैं ये स्मार्ट गवर्नेंस की तरह हमें ले जाती हैं और स्टार्ट स्मार्ट गवर्नेंस को सक्षम बनाती हैं। जैसे हमने डिजी लॉकर की यहाँ पर बात करी और ई ई हॉस्पिटल्स की बात करी, जहाँ पर ब्लड बैंक है, डाइटरी लॉन्ड्री सुविधा और फार्मेसी, रेडियोलॉजी, लैब, जो भी आपको टेस्ट कराने हैं वो एक प्लेटफॉर्म के माध्यम से हो सकते हैं। सो, अभी तो हमने ये बात करी जो कि चीज़ें चल रही हैं, वे फॉरवर्ड क्या है। भारत में अभी भी कई सारी चीज़ें हैं जो कि दुरुस्त करनी ज़रूरी हैं, उनके ऊपर सरकारों को, लोगों को और एजेंसीज को, ब्यूरोक्रेसी को काम करने की ज़रूरत है। उनमें से कुछ हैं कि भारत में तो एक तो वास्ट एक्सपीरियंस है, डिफरेंस इन डेमोग्राफीज देखने को मिलता है, रिमोट एरिया अभी भी दूर हैं। अभी जो भी समस्याएं हैं डिजिटल गवर्नेंस के थ्रू इसको सॉल्व किया जा सकता है, परंतु हमें अगर ये प्रोएक्टिवली एड्रेस करना है इन चीज़ों को, तो तीन चार बिंदु हैं जिस पे कि बहुत ध्यान देने की बात है। अब वो क्या है वो देख लेते हैं। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, तो गवर्नमेंट को इंस्टीट्यूशनाइज करना पड़ेगा robust regulatory framework for seamless implementation digital services के लिए। सो, बहुत सारी जो सर्विसेज हैं उनको रेगुलेशन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे आपके प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं, साथ में बहुत सारे सर्विस एजेंट्स भी हैं, बैंक भी हैं, इंश्योरेंस भी हैं। आजकल बड़ी घटनाएं भी हो रही हैं जिनके थ्रू जो आपकी आइडेंटिटी, फेक आइडेंटिटी या फिशिंग के माध्यम से बहुत सारे लोगों का पैसा भी निकाल लिया जा रहा है। और इफेक्टिव डिज़ाइन और इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। Effective implementation depends on quality of design. Bharat में आईटी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, प्राइवेट सेक्टर में अच्छी, उसको हम गवर्नमेंट सेक्टर में भी लेवरेज कर सकते हैं। लेटरल एंट्री जैसी सुविधाएं भी, स्कीम्स भी गवर्नमेंट ने रिसेंट ईयर में शुरू करी हैं, उनको भी आगे बढ़ाए जाने की ज़रूरत है। फर्दर फोकस हमारा होना चाहिए कि right enablers for effective implementation, planning, futuristic, agile, scalable implementation हो। फ्यूचर के लिए हम सोचें कि जब हमारी जनसंख्या और बढ़ जाएगी या डिजिटाइजेशन और ग्राउंड लेवल पे हंड्रेड परसेंट की तरफ जाने लगेगा और जो चेंज है from the non e governance to e governance वो जल्दी हो। जो भी आपके अभी भी इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस से दूर हैं लोग, उनको साथ में लाया जाए, ये सीमलेस हो और जल्दी हो, एजाइल हो।
इसके अलावा अगर हम बात करें, एक डिजिटल डिवाइड बड़ी समस्या है हमारे देश में। आ, लोगों के पास at the citizens level access to smartphones नहीं है, ग्रामीण क्षेत्रों में इंटरनेट कम है, तो डिजिटल डिवाइड में एक रूरल और अर्बन डिजिटल डिवाइड है। फिर एक डिजिटल डिवाइड है आपका लो इनकम और हाई इनकम में, और एक डिजिटल डिवाइड है आपका विमेन और मेन, मेल और फीमेल्स के बीच में। ये सारे ही एड्रेस करने बहुत ही ज़रूरी हैं। सिक्योरिटी और प्राइवेसी की अगर हम बात करें तो डेटा एक बहुत बड़ा किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए या किसी भी कॉरपोरेट ऑर्गेनाइजेशन के लिए, मल्टीनेशनल कंपनीज के लिए भी एक माइन है, और इसका दुरुपयोग बहुत तेज़ी से हमारे देश में होता भी दिख रहा है। और ऐसा माना जाता है कि बहुत सारी रिपोर्ट्स भी रिसेंटली आई थी कि बहुत सारे डेटा आधार जैसे सुविधाओं का भी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। तो हमें बहुत ही सुरक्षित ढंग से इस डेटा को सुरक्षित करने के लिए प्रयास करने होंगे। तो वे डिजिटाइजेशन बहुत ही एक पार्ट आता है कि सिक्योरिटी और प्राइवेसी का, ये अगर हम सुरक्षित नहीं कर पाए तो फिर हमारा सिस्टम इंटरनली सबवर्ट होने की संभावना है। So that was all the e-governance at the whole of the government level. I hope कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, कुछ आप इससे सीखे होंगे। ऐसे ही लेक्चर्स को जानने के लिए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड बहुत सारे अपने डाउट्स को क्लियर करने के लिए, स्टडी मटेरियल लेने के लिए, IIPA, EPW के आर्टिकल्स भी डाउनलोड करने के लिए और बहुत सारे पढ़ाई के लिए आप जुड़ सकते हैं पब्लिक एड बाय शेखर, जो कि इंस्टाग्राम और टेलीग्राम दोनों की आईडी है। आप जुड़ें और वार्तालाप करें। कोई भी अगर आपके दिमाग में संशय है रिलेटेड टू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, आप उसको दूर कर सकते हैं। अब तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।